परशासन कमिशन खेलके याद बारी बारी सब के ले आउंचा सब भई कमिशन खेलके याद देख लिजी सोशासन बाबु देख लिजी करप्षन पर जीरो टॉलनेस का पहाडा सुनाने वाले सीम साहब देख लिजी देख लिजी कैसे आपकी महत्वकांची योजना धरातल पर फिसड़ी साबित हो चुकी है देख लिजी आपके ड्रीम प्रोजेक्ट में कैसे आपकी अपसरशाही ने पलीता लगा रखा है ये तस्वीरे आपके खासम खास बिहार सरकार के पूर्व मंत्री और वर्तमान में बीजेपी के विधायक विनोध नराज्जा के घर से लेकर आए हैं ताकि आपको सच दिखाया जा सके नल जल योजना की सच्चाई इसी से समझी जा सकती है कि पूर्व मंत्री के घर के सामने लगी नल की टोटी भी पानी के इंतजार में दम तोड़ चुकी है नल में जल देखने को यहां की जनता की तपस्या जितनी लंबी हो चली है इतनी लंबी तपस्या तो शायद राजा भगीरत में भी गंगा मैया को धर्ती पर बुलाने के लिए नहीं की होगी यहाल है मदवनी जिले की बेनी पटी प्रकंड मुख्याले का जहां नल जल योजना के नाम पर पैसो का उठाव तो हर पंचायत में हो चुका है लेकिन अभी तक अधिकांश जगों पर जल तो दूर नल भी नहीं पहुचा है उचने पर यहां की लोग बताते हैं कि सबने कमीशन खाया है सब का अपना-पना हिस्सा है भला तो अधिकारियों का हुआ है प्रशासन का हुआ है इसी इलाके में बिहार सरकार के पूर मंत्री और वर्तमान में बीजेपी के विधायक विनोध नराण ज्छा का आवास भी है पंचायत में नल जल की हकीकत जानने के लिए जब निकले तो रास्ति में विधायक का घर भी मिला उनके घर का दरवाजा तो बन था जिसकी वजए से ये तो पता नहीं चल सका कि विधायक जी के घर में सरकार की नल जल योजना पहुची है के नहीं लेकिन उनके दर्वाजे पर लगी नल की टोटी, योजना की हकीकत और नितीश कुमार के साथ साथ बेनी पटी के सरकारी बाबुओं के दावों की पूल खोल रही थी वास्तविक्ता में हकीकत भी यही है योजना से जूले ठेकेदार सहाब भी पाइब को आसमान के सहारे लटका कर चल दिये हैं यहीं से चंद किलमेटर की दूरी पर प्रखंड और अनुमंडल का रियाले हैं जहां अधिकारी बाबु बैठते हैं सरकारी योजनाओं को लागू करने का जिम्मा जिनके पास होता है लेकिन इन बाबुओं के ना तो कान तक ये ख़बर पहुँची है ना है इन बाबुओं की आँखों ने इस हाल को देखा है जबकि हालात ऐसे हैं कि जगे जगे वाटर पोस्ट पैसे की बरबादी की गाथा कह रहे हैं असल में करफशन पर जीरो टॉलरेंस की नीती का ढोल पीटने वाले सुशासन वाली सरकार की मुखिया नितीश कुमार का ड्रीम प्रोजेक्ट नलजल योजना पूरे प्रदेश में भरष्टाचार का पिटारा बन चुका है खुद सरकार भी इसको जानती और मानती है पिछले दिनों ही पंचायती राजविभाग ने ये साफ कर दिया कि हर घर नलजल योजना में काम पूरा न करने वाले मुखिया और वाड सदस्य आगामी पंचायत चुनाओ नहीं लड़ पाएंगे जिसके बाद से चार सो मुखिया और सत्रह सो वाड सदस्यों पे तलवार लटकी है खैर सुशासन के इस फरमान में भी चालाकी और ढोंग साफ नजर आता है क्योंकि सिर्फ मुखिया और वाड मिलकर सरकारी राशी का गबन कर ले ये संभब ही नहीं है बगैर अधिकारियों की दया दिश्टी यानी साथ गांट के इतना बड़ा खेल हो ही नहीं सकता मतलब साफ है कि अपने कमीशन खोर अधिकारियों को पाक साफ रखते हुए नितीश सरकार ने हर बार की तरह इस बार भी छोटी मचलियों पर गाज गिरा कर रश्टा चार पर जिरो टोलरेंस वाला पहाडा सुनाने का प्लान तयार कर लिया है आपने के अपने के लिए फायदा में पर्सासन की लिए भाद बखिया जनता के लिए फायदा मान के चीज ने चे आई ज़िए आई के एट माने टियोल के जते खर्च खेल के यह ओकरा अधो पाई दीता है तक गाउ में जय जय रहते कोल गरादी ने रहते हैं लेकिन यह कोई काज के नहीं है परशासन लेके ना फैदा चे परशासन कमिशन खेल के यह बारी-बारी सब के ले आउंचा सब भाई कमीशन पेल किया तेहां उकडा फैदा छे मतला लोग के फैदा नहीं चे लोग के कथी फैदा छे जय लाट फैदा सामने देखी ची किची कोणों वाट मेंँ ठॉले छे तेहन शूनिछाट कोणी छा थे चुनि Randi елиHa 좋아요 कोणों रूपले ये लाखो करोड़ रूपले दूपली हिए लाखो क्रोरॉ रूपले आतो छली ए पाल मैं कंघ में करेंक रल लुक्षै तक हुआ जिल गिल ल कमीशन बान हल चेट हो गया है कमीशन में बान हल चेट हुआ ही ना मंत्री तक के कमीशन चेए में जल्ला बात करीशी यां